लखीमपुर खीरी को मिनी पंजाब भी कहा जाता है, क्योंकि वहां सिखों की तादाद बहुत ज्यादा है। साल 2011 में हुई गणना के मुताबिक वहां छह लाख तैंतालीस हजार पांच सौ सिख समुदाय के लोग रहते हैं। बीबीसी संवाददाता सरबजीत सिंह धालीवाल वहां 86 साल के सिख किसान से मिले, जिन्होंने अपनी जिंदगी के अनुभव उनसे साझा किए।
ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦਾਣਾ ਧਰਤੀ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟਨੇ ਆ।
हम एक दाना धरती में बोते हैं, वो बदले में हमें सैकड़ों दाने देती है। आज हमारे पास जमीनें हैं, कोठियां हैं, पर हमने जिन मुश्किलों का सामना करके ये सब बनाया है वो हम बयान नहीं कर सकते। ये बताना बहुत मुश्किल है कि कैसे हमने झोपड़ी में बिना पंखे के तपती गर्मी को सहा, बारिश का मौसम झेला और कई दिनों तक उसमें वैसे ही रहे।
ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਰਤਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਪਿੰਡ ਦੀਪਨਗਰ।
मेरा नाम रतन सिंह है और मैं लखीमपुर खीरी जिले के दीपनगर में रहता हूँ। ये यूपी का वो जिला है जहाँ सबसे ज्यादा सिख रहते हैं, इसलिए इसे मिनी पंजाब कहा जाता है।
ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿੱਥੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਆਖੇ ਜੇ ਮਿੰਨੀ ਪੰਜਾਬ ਆਖਣਾ ਹੀ। ਅਸੀਂ ਜੀ 1968 'ਚ ਇੱਥੇ ਆਏ ਤੇ ਸਾਡੇ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨੇ ਇਹ ਪਿਲਾਏ ਅੱਖ ਲਗੇ ਤੇ
हम यहाँ साल 1968 में आए। हमारे रिश्तेदार ने कहा कि यहाँ आकर आप ज़मीन ले सकते हो। फिर हमने ज़मीन खरीदी। यहाँ हमें कई परेशानियाँ हुई जो अब मुझे उतनी याद नहीं। मैं 11 किलोमीटर दूर से आटा पिसवाकर अपने सिर पर रखकर लाता था
7 ਮੀਲ ਤੋਂ ਆਟਾ ਪਸਾ ਕੇ ਲਿਆਉਣਾ ਸਿਰ ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ। 6-7 ਮੀਲ ਤੇ ਕੋਈ ਦਵਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾ ਕਿਸੇ
और डॉक्टर भी इतनी ही दूर जाकर मिलता था। यहाँ मच्छर बहुत हैं। हम रात दिन अपने खेतों की रखवाली करते थे और मच्छर हमें सोने भी नहीं देते थे। फिर यहाँ कोई बैंक भी नहीं था।
ਰਖਵਾਲੀ ਕਰਨੀ। ਸਭ ਵੱਢ ਤੋੜ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਝੋਪੜੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ, ਮਕਾਨ ਥੋੜੇ ਬਣਾ ਲਏ।
हमने यहाँ मजदूरों के साथ मिलकर रहने के लिए झोपड़ियाँ बनाई, फिर कई सालों तक उनमें रहे। हमारी दो पीढ़ियों ने बड़ी मेहनत की है, मेरे पिताजी की मेहनत और मेरी मेहनत। इसके बाद जाकर ही हम ये कोठी बना पाए हैं।
ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਕੋਠੀ ਬਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ।
किसानों का प्रदर्शन किसी पार्टी विशेष या किसी धर्म या किसी राज्य का नहीं है। ये सभी धर्मों के किसानों का प्रदर्शन है, चाहे वो सिख हों, हिंदू हों, मुसलमान हों या ईसाई हों।